नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके channel one nation one exam पर। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम लोग यूपी DElEd third semester का मैथ का पूरा सिलेबस Chapter Wise समझ रहे हैं। तो दोस्तों, यह laghuganak चैप्टर है जिसका पार्ट टू है, यानी वीडियो टू है। इससे पहले हम पार्ट वन कर चुके हैं जिसमें laghuganak क्या होता है, पूर्णांश अपूर्णांश क्या होता है, साथ ही साथ laghuganak से घातीय रूप में और घातीय रूप से laghuganak रूप में किस प्रकार बदला जाता है, साथ ही साथ log के जो नियम होते हैं वह हम पढ़ चुके हैं। तो दोस्तों, अगर आपने वह वीडियो नहीं देखी है तो आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर यहाँ आई बटन पे लिंक मिल जाएगा। दोस्तों, उस वीडियो को अवश्य देखिएगा क्योंकि उसी के उसी पर उसी नियमों पर यह सारे प्रश्न आधारित हैं। ठीक है दोस्तों, और इसी प्र, प्रकार के प्रश्न भी आपसे पेपर में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, हम देखते हैं सबसे पहले प्रश्न संख्या तीन। इससे पहले प्रश्न वन और टू हम करा चुके हैं। तो प्रश्न तीन देखते हैं। इसमें कह रहा है log 169 to the base 13 का मान ज्ञात करना है। तो दोस्तों, जैसे ही आप इस प्रकार का प्रश्न देखेंगे आपको एक नियम याद होगा कि log a to the base a बराबर वन होता है। तो हम क्या ऐसा 169 को इस प्रकार किस प्रकार कैसे ब्रेक करें कि यह यह जो आधार या बेस दिया हुआ है इसमें कन्वर्ट हो जाए। तो दोस्तों 169 को हम तेरह गुणे तेरह लिख सकते हैं। तो हम यही लिखेंगे क्योंकि यह आधार के रूप में ब्रेक हो जा रहा है। तो log 169 को हम तेरह की घात दो लिख देंगे और हमारा जो बेस था वो तेरह ही रहेगा। अब हमारा अगला नियम जो है उसे याद कीजिए कि log m की घात अगर n है तो n log m हो जाता है। ठीक है दोस्तों, यानी यह जो घात लगा है यह हमारा बाहर आ जाता है। तो दो log तेरह टू the base तेरह हो जाएगा। और यहाँ के नियम के अनुसार अगर तेरह है और बेस भी तेरह है तो यह पूरा एक हो जाएगा, यानी दो गुणे एक बराबर दो, यानी हमारा उत्तर आ जाएगा प्रश्न संख्या तीन का दो। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न जो है प्रश्न संख्या चार। दोस्तों, इसमें कह रहा है कि log one to the base ten का मान ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों, जैसे ही आप बेस में टेन देख रहे हैं, यहाँ पे दस लिखा है, तो हम वन को किस प्रकार दस के रूप में लिख सकते हैं। तो अगर किसी भी संख्या की घात हम शून्य लगा देते हैं तो वह वन ही आता है, यानी वन की जगह हम टेन की घात शून्य लिख सकते हैं। तो log टेन की घात शून्य बेस टेन हो जाएगा। और अगला नियम जो है वह log m की घात n के अनुसार n बाहर आ जाएगा, यानी शून्य बाहर आ जाएगा और log ten to the base ten बच जाएगा, यानी शून्य log ten to the base ten. अब हमारा जो अगला नियम है, या फिर जीरो से वैसे भी कुछ भी गुणा होता है तो शून्य ही आता है, या फिर log a to the base a है तो यह उसके अनुसार वन हो जाएगा और वन के साथ जब शून्य गुणा होगा तो यह जीरो आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ आपको प्रश्न संख्या चार भी समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न जो है प्रश्न संख्या पाँच। तो दोस्तों प्रश्न संख्या पाँच में क्या कह रहा है कि log log एक हज़ार दो सौ छियानवे का मान ज्ञात करना है, जिसमें log का बेस है छः, यानी यह जो संख्या दी हुई है इसको छः के अकॉर्डिंग हमें ब्रेक करना है, या फिर छः को कितनी बार गुणा करें तो एक हज़ार दो सौ छियानवे प्राप्त हो जाए। ठीक है दोस्तों, तो जो एक हज़ार दो सौ छियानवे है वह छः की घात छः की घात दोस्तों चार होता है, यानी अगर हम छः को चार बार गुणा करते हैं तो हमारा एक हज़ार दो सौ छियानवे आता है। तो यानी हम एक हज़ार दो सौ छियानवे की जगह छः की घात चार लिख सकते हैं। तो log छः की घात चार और बेस हमारा छः था और छः ही रहेगा। इसके बाद जो नियम है वह है log m की घात n है तो n बाहर आ जाता है और log m बचता है, तो उसी के अनुसार जो चार है वो बाहर आ जाएगा और हमारा log सिक्स बचेगा और बेस सिक्स था तो सिक्स ही लिखेंगे। फिर अगला नियम है, अगर log a लिखा है और बेस भी a है तो वह वन हो जाता है, यानी यह six log six to the base six जो है वो वन हो जाएगा, तो इसका उत्तर आ जाएगा दोस्तों चार, यानी प्रश्न संख्या पाँच का उत्तर आ गया चार। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न जो है प्रश्न संख्या छः। दोस्तों इसमें कह रहा है कि log टू की पावर x plus four की बेस ए दिया हुआ है बराबर log two fifty six to the base a, तो x का मान ज्ञात करें। तो दोस्तों इसमें x का मान ज्ञात करना है, तो हम क्या करेंगे, टू फिफ्टी सिक्स को हम टू के टू की घात लगाकर लिख लिख लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो हम टू फिफ्टी सिक्स को इस प्रकार ब्रेक करेंगे या देखेंगे कि क्या यह टू के टर्म में ब्रेक होता है। तो जी हाँ दोस्तों, जो टू फिफ्टी सिक्स होता है वह टू की घात एट होता है, यानी अगर हम दो को आठ बार गुणा करें तो दो सौ छप्पन आ जाता है। दो सौ छप्पन को हमने दो के ही घात में क्यों ब्रेक किया, क्योंकि हमारी बाईं तरफ log दो दिया हुआ है, तो यह जो दो दोनों तरफ अगर log दो log दो होता है तो इसकी जो घात होती है वह बराबर हो जाती है, इसलिए हमने इस प्रकार ब्रेक किया। तो log दो की घात x plus चार टू द बेस ए बराबर log दो की घात आठ और बेस ए है तो ए ही होगा। इस प्रकार अगर बाईं तरफ यह और बाईं तरफ यह दोनों सेम हैं तो जो घातें होती हैं वो आपस में बराबर हो जाती हैं, तो x plus चार बराबर आठ हो जाएगा और जो चार इधर प्लस का है दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस हो जाएगा, यानी x बराबर आठ माइनस चार यानी चार जो होगा वो हमारा उत्तर आ जाएगा। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न सातवां।
दोस्तों इसमें log दो और log तीन की वैल्यू दी हुई है और आपको log बहत्तर की वैल्यू ज्ञात करनी है। दोस्तों इसी प्रकार log दो और तीन की वैल्यू अगर ना दी हुई होती तो आप चाहें तो log दो की वैल्यू याद भी कर सकते हैं। वैसे अगर किसी प्रश्न में log दो की वैल्यू की ज़रूरत पड़ती है तो प्रश्न में दिया होगा, परंतु आप याद कर लीजिए। तो log दो होता है दोस्तों जीरो दशमलव तीन शून्य एक शून्य। इसी प्रकार log तीन भी याद कर लीजिए, log तीन होता है जीरो दशमलव चार सात सात एक, log चार होता है जीरो दशमलव छः जीरो दो जीरो और log पाँच होता है जीरो दशमलव छः नौ आठ नौ। ठीक है दोस्तों, तो यह सिर्फ चार log के टर्म याद कर लीजिए, इस पे आधारित आपको प्रश्न एग्जाम पेपर में मिल सकते हैं। तो दोस्तों हमें log बहत्तर की वैल्यू ज्ञात करनी है, तो log बहत्तर को हम क्या लिख सकते हैं, log बहत्तर को हम log आठ गुणे नौ लिख सकते हैं, क्योंकि आठ नौ बहत्तर होता है। ठीक है, हमने आठ गुणे नौ इसलिए लिखा ताकि हम log टू और जो log थ्री दिया हुआ है इसका यूज कर सकें। अब log m गुणे n है, तो मैंने आपको नियम बताया था कि log m plus log n हो जाता है। अब जो यह आठ है इसको हम क्या लिख सकते हैं, दो की घात तीन लिख सकते हैं। इसी प्रकार जो log नौ है उसको तीन की घात दो लिख सकते हैं। यहाँ पे आपका जो नियम log का काम करेगा वह log m to the power n काम करेगा। तो यह तीन जो है वो बाहर आ जाएगा, क्योंकि नियम में log m की घात m n होता है तो n log m हो जाता है। तो यह हो जाएगा दोस्तों तीन log दो प्लस, इसी प्रकार यहाँ भी दो log तीन हो जाएगा। अब हम log दो की जो वैल्यू दी है उसे पुट कर देंगे तो जीरो दशमलव तीन शून्य एक शून्य प्लस दो के बाद जो log तीन की वैल्यू है उसे भी पुट कर देंगे जीरो दशमलव चार सात सात एक। अब हम इसको हल कर लेंगे। तो दोस्तों जो हल करने के बाद आएगा वह इसको हल करेंगे तो आएगा दो से जब हम गुणा करेंगे जीरो दशमलव तीन शून्य एक शून्य पे तो आएगा जीरो दशमलव नौ शून्य तीन शून्य। इसी प्रकार जब हम दो से log थ्री में गुणा करेंगे तो आएगा दोस्तों जीरो दशमलव नौ पाँच चार दो और हम इसको जो जोड़ के लाएंगे वही हमारा उत्तर हो जाएगा। तो उत्तर आ जाएगा दोस्तों एक दशमलव आठ पाँच सात दो। यही प्रश्न संख्या सात का उत्तर हो जाएगा। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं जो है प्रश्न संख्या आठ। दोस्तों इसमें कह रहा है कि log सत्ताईस बराबर एक दशमलव एक दशमलव चार तीन एक दिया है और log नौ की वैल्यू पूछ रहा है, यानी बड़े संख्या की वैल्यू दी हुई है और छोटे संख्या की या फिर छोटे log की वैल्यू पूछ रहा है। जैसे पिछले प्रश्न में log दो और तीन दिया था, बहत्तर पूछ रहा था, इसी प्रकार इसमें सत्ताईस दिया हुआ है और नौ की वैल्यू पूछ रहा है। तो दोस्तों हम सत्ताईस से नौ की वैल्यू ज्ञात करने की कोशिश करेंगे। तो सत्ताईस को क्या लिख सकते हैं, तीन की घात तीन बराबर जो दाईं तरफ है उसको वैसे ही रखेंगे और बाईं तरफ हम log नौ लाने की कोशिश करेंगे। तो जो यह नियम होता है उसके अनुसार log m की घात अगर n है तो n यानी तीन बाहर हो जाएगा और log तीन बराबर एक दशमलव चार तीन एक बचेगा। यहाँ से जो तीन गुणा कर रहा है वो दूसरी तरफ जाके भाग करेगा, तो जो log तीन की वैल्यू आ जाएगी दोस्तों वह आ जाएगी log, यहाँ तीन से हम इसको भाग कर देंगे तो जीरो दशमलव चार सात सात आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, यानी log तीन की वैल्यू आपने ज्ञात कर ली, परंतु आपको log नौ चाहिए, तो अब हम इस इधर बाईं तरफ दो से गुणा कर देंगे और दाईं तरफ भी दो से गुणा कर देंगे। और अगर जैसे log m की घात n होता है तो n बाहर आ जाता है, यानी n log m होता है। इसी प्रकार अगर यह लिखा हुआ है तो हम यहाँ से यह भी लिख सकते हैं। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, log तीन की घात यह दो हो जाएगा, यानी log तीन की घात दो हो जाएगा, जहाँ से यह हमारा बाईं तरफ log नौ आ जाएगा और दाईं तरफ हम जीरो दशमलव जी जीरो दशमलव चार सात सात में दो से गुणा कर देंगे तो जो हमारी वैल्यू आएगी वह आएगी जीरो दशमलव नौ पाँच चार और यही आपका उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको पूरी वीडियो समझ में आई होगी और जो log है वह पूरा यहाँ पे आपका कंप्लीट हो जाता है। इससे रिलेटेड जितने भी प्रश्न पूछे जाते हैं वह मैंने करा दिया है और थोड़ा लेवल बढ़ा के भी करा दिया है कि अगर आपसे इस प्रकार के प्रश्न पूछा पूछे तो आप किस प्रकार हल कर सकें कर सकेंगे। तो दोस्तों पूरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और बाकी के चैप्टरों को भी पढ़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे और अपने दोस्तों के साथ अवश्य शेयर करें।